हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो बहुत दिन से एक वीडियो मैं बनाना चाह रहा था, आप लोगों ने काफ़ी उसके ऊपर डिमांड भी किया था, टेलीग्राम पे आप लोगों ने बार बार बोला था कि Hedging के ऊपर ग्रंथ लेके आइए, लेकिन Hedging और Hedging के ऊपर बहुत सारी वीडियोस आपको यूट्यूब में मिल जाएंगी, but the right thing of Hedging किसी को सच में ज़्यादा कुछ नहीं पता है। अब हम आपको बार बार अपने IITian Trader के टेलीग्राम पर दिखाते हैं कि हमने कैसे Hedging में दस हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार दो स्ट्राइक प्राइस को लेकर बनाया है और Option Buying के अंदर कैसे क्या हमने यूज करके ऑप्शंस हेज करके पैसा कमाया है। अब ऑप्शन Hedging के अंदर इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और दिल से कमेंट करिएगा कि आपके क्या नया सीखा। और इसके दो पार्ट होंगे, ये ऑप्शन Hedging Buying वालों के लिए है, दूसरा जो पार्ट आएगा वो आएगा ऑप्शन Hedging सेलिंग वालों के लिए। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको कुछ रियलिस्टिक चीजें बताता हूं, आप अगर मेरे से थोड़ा भी वो है, अगर आप मेरे से सहमत हो तो बताना। जब भी हम किसी को स्टॉक मार्केट के अंदर या ट्रेडिंग के अंदर क्या बोलते हैं कि भाई तुमको एक फिक्स रिटर्न दे रहे हैं, फिक्स रिटर्न जो कि तुम्हारे एफडी से ज्यादा होगा, जो कि तुम्हारी सैलरी से ज्यादा होगा, वो हो सकता है कि तुम्हें महीने में पच्चीस से पचास परसेंट या तीस परसेंट तक का फिक्स रिटर्न मिले। तो लोग कहते हैं कि अरे यार बेकार है ना, यानी अगर पच्चीस से तीस परसेंट ही मुझे स्टॉक मार्केट से कमाना है तो मैं नहीं कमाऊंगा, मैं नहीं कमाऊंगा। क्यों? क्योंकि उनको ये दिखती कहानी ऐसी है, एक लाख लगाकर एक व्यक्ति ने बनाए तीस लाख रुपए, एक लाख लगाकर एक दिन में एक व्यक्ति ने बनाए चार लाख रुपए। उनको ये नहीं दिखता है कि इसके पहले उसने कितना लॉस कर दिया होगा। तो मैं आपको एक ऐसा सुनहरा अवसर भी इस वीडियो में दूंगा, उसके बारे में मैं बाद में बात करूंगा। वो सैलरीड पर्सन के लिए, कॉलेज गोइंग पर्सन के लिए, जो किसी भी डिपार्टमेंट में, उनके लिए एक बहुत बेहतरीन चीज मैं लेके आ रहा हूं जिसको आप सब लोग सब्सक्राइब कर सकते हो। वो सुबह से लेकर रात तक आपका टेंशन फ्री ट्रेड रहेगा, आपको कुछ नहीं देखना है, कोई चार्ट, कोई ये, कोई बकवास नहीं करना है, सिंपल जो बताऊंगा उसको फॉलो करना है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, बाद में जिसको वो सब्सक्राइब करना होगा वो लास्ट तक रुक के उसको सुन लेगा। मैं नहीं चाहता हूं कि उसकी वजह से वीडियो खराब हो, ठीक है। वीडियो का जो कंटेंट है वो पूरा आपको पहले मिल जाए, उसके ऊपर हम लोग डिटेल में डिस्कस कर लेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका रहेगा। तो ऑप्शन Hedging, Hedging का मतलब क्या होता है सबसे पहले इसको देख लेते हैं। तो Hedging एक ऐसी कमाल की ट्रिक है जिससे आप अपने रिस्क को लिमिटेड कर सकते हो, और रिस्क लिमिटेड होने का मतलब जितना कम रिस्क रहेगा उतना कम प्रॉफिट भी रहेगा, जितना ज्यादा रिस्क रहेगा उतना ज्यादा प्रॉफिट भी रहेगा। लेकिन जरा एक बात समझिए, ज्यादा रिस्क लेने से अच्छा यह है कि थोड़ा रिस्क लेकर कमा लिया जाए। सिंपल सी बात है कि नेकेड बाइंग करने में क्या दिक्कत है। अगर मान लीजिए मैं नेकेड कोई भी चीज बाइंग कर रहा हूं, मान लो मैं एक्सपायरी के दिन जीरो हीरो कर रहा हूं, नेकेड कर रहा हूं, और मान लो मैंने पंद्रह रुपए का कॉल लिया, ये जीरो हो गया तो मेरा पूरा कैपिटल खत्म। अगर मैं इसी की जगह कोई दिमाग लगाकर बारह या दस रुपए या पांच रुपए का कोई पुट लेता तो ये पचास साठ रुपए ये भी बन जाता।
तो मेरा एक जगह से भले छोटा सा लॉस हुआ, छोटा सा प्रॉफिट तो एक जगह मार्केट ने दिया। तो Hedging आपके लिए एक वरदान है। आप बिना हेज के, बिना प्रोटेक्शन के कोई काम मत करो, मैं आपको यह गारंटी दे रहा हूं, आप share market में चलते रहोगे। जब आप, आप क्रिकेट खेलते हो, हेलमेट यूज करते हो, प्रोटेक्ट करते हो अपने आप को, हाँ, गली मोहल्ले में जो क्रिकेट खेलते हो वो किससे, रबड़ के बॉल से खेलते हैं ताकि उनको चोट भी नहीं लगे। तो share market में ऐसा ऑप्शन नहीं है कि आपको share market, हाँ आप नेकेड कर रहे हो, पेपर ट्रेडिंग कर लो, हो गया वो रबड़ की बॉल। तो Hedging इसलिए जरूरी है क्योंकि हम अपने पोटेंशियल लॉस को लिमिटेड कर देते हैं, छोटा कर देते हैं। तो Hedging कैसे करना है उसके बारे में डिटेल देखते हैं। अब Hedging के दो प्रारूप है, एक होता है कि Options Buying Hedging और दूसरा होता है ऑप्शन सेलिंग Hedging. इसके ऊपर ध्यान से डिस्कस करेंगे एक एक चीज। Options Buying Hedging के अंदर रिस्क और ऑप्शन सेलिंग के अंदर रिस्क, ये दोनों आप कमेंट करके बताओगे किसमें ज्यादा रिस्क है किसमें कम रिस्क है। मैं दोनों में हेज करना आपको सिखाऊंगा, लेकिन उसके लिए वीडियो में तीन चार हजार लाइक they देना। अब मैं Options Buying के ऊपर बात करता हूं। Options Buying के अंदर क्या होगा, हेज का मतलब क्या है? हेज का मतलब यह है कि हम एक स्ट्राइक यूज करने वाले हैं किसका, हम एक स्ट्राइक यूज करने वाले हैं सी का, एक स्ट्राइक यूज करने हैं पी का। ध्यान क्या रखना है कि इसके अंदर जो डेल्टा है और जो डीके है इसको बचा के रखना है, क्योंकि डीके की वजह से आपका दोनों चीज चला जाएगा। तीसरा हमको क्या ध्यान रखना है कि साइडवेज मार्केट पैसे प्रेडिक्ट करें। तो साइडवेज मार्केट प्रेडिक्ट करने के लिए आपको यहां पर ऑप्शन चेन सीखना पड़ेगा। तो एक एक चीज मैं आपको सिखा रहा हूं, तब जाके आपको एक एक चीज दिमाग में समझ में आएगी। तो पहले आज Option Buying के ऊपर ध्यान देते हैं। Option Buying के ऊपर जाने से पहले यहां पर एक बार डेल्टा स्ट्रक्चर को समझना बहुत जरूरी है। ये डेल्टा स्ट्रक्चर क्या होता है, आप सब लोग एटीएम, ओटीएम, आईटीएम जानते हैं। अरे जानते हो तो कमेंट करो ना क्या होता है फुल फॉर्म। अब यहां पर देखो जो स्ट्राइक लेवल है और जो यहां पर डेल्टा है उनके बारे में यहां पर बताया गया। और एक Hedging में सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है डेल्टा। डेल्टा से बड़ा कोई आपका दोस्त नहीं है, डेल्टा से बड़ा कोई आपका मित्र नहीं है। अब यहां पर देखिए कॉल का ऑप्शंस लिखा है, यहां पर पुट लिखा है। अब अगर आप बहुत डीप आईटीएम जा रहे हो, सपोज आप काफी आईटीएम चलेगा तो आपका डेल्टा वन हो जाएगा। यानी अगर इंडेक्स यहां से 38,450 पर है और इंडेक्स यहां पर एक पॉइंट मूव किया 38,451, तो आपका जो स्ट्राइक होगा ऑप्शन का वो भागेगा एक रुपए से। थोड़ा नेक्स्ट डीपेस्ट जा रहे हो तो थोड़ा कम भागेगा, नियरेस्ट आईटीएम जा रहे हो तो थोड़ा और कम, एटीएम पर जा रहे हो तो थोड़ा 0.5 से भागेगा, नियरेस्ट ओटीएम 0.25 से, नेक्स्ट डीपेस्ट 0.1 से और डीप ओटीएम 0।
डीप ओटीएम जीरो, क्यों डीप ओटीएम? आप लोग मुझे बता सकते हो कि इनकी इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक वैल्यू कितनी होती है। पुट में उल्टा, अब समझो एटीएम पर minus zero point five, nearest ITM पे minus point seven five, next deepest पे माइनस पॉइंट नाइन और डीप आईटीएम पर पॉइंट वन, मतलब माइनस वन, और नेक्स्ट डीपेस्ट पे पॉइंट जीरो वन और डीप ओटीएम पर जीरो। तो हमें एटीएम देखना है और नियरेस्ट ओटीएम देखना है हेज में। ध्यान दीजिए, हमें डीप ओटीएम आईटीएम के बारे में नहीं डिस्कस करना है, हमें नियरेस्ट सॉरी हमें नियरेस्ट आईटीएम देखना है और यहां पर नियरेस्ट आईटीएम देखना है। तो Option Buying के अंदर सबसे पहला जो रूल है, rule number one, rule number one क्या है आपका? रूल नंबर वन है कि नियरेस्ट आईटीएम को देख लो। नियरेस्ट आईटीएम क्या हो जाएगा कि जो आपका एटीएम चल रहा है उससे थोड़ा एक स्ट्राइक प्राइस नीचे कॉल में और ऊपर पुट में। अब मैं इसको थोड़ा सा आपको लेके चलता हूं ऑप्शन चार्ट पे और फिर मैं आपको समझाता हूं। सो यहां पर चलिए, मैं यहां पर क्रोम खोल लेता हूं, ठीक है, और यहां पर मैं ऑप्शन चेन ओपन करता हूं। ये मेरा ऑप्शन चेन है। अब इस ऑप्शन चेन को ध्यान से देखिएगा, मैं बैंक निफ्टी का ऑप्शन लूंगा, यहां पर बैंक निफ्टी के वजह से आपको समझाऊंगा, ठीक है। चलिए, तो अब देखिए ये ऑप्शन चेन आपके सामने खुलकर दिख रहा होगा। अब इस ऑप्शन चेन को थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए कि ऑप्शन चेन है क्या, कहना क्या चाह रहा है। यहां पर आप देख रहे होगे कि कुछ तो यार ये पीली लाइन है और यहां पर नीचे की साइड कुछ तो पीली लाइन है। तो अब समझिए, यहां पर आपको दिख रहा है thirty nine thousand nine hundred, thirty nine thousand nine hundred call strike price के लिए, सी स्ट्राइक प्राइस के लिए एटीएम है, यानी एट द मनी. इसके ऊपर जितना आप जाते रहोगे, जैसे आप 39,900 से 800, 700, 600, 500, 4, ये आईटीएम बनते जाएंगे, ये आईटीएम बनते जाएंगे, deep ITM. So deep ITM का डेल्टा क्या हो गया, बढ़ते गया, बढ़ते गया डेल्टा। और साथ ही साथ में अगर आप पुट साइड में जा रहे हो 40,000, 1 2 3 4 5, तो ये आईटीएम बनते जा रहे हैं, तो इनका माइनस में डेल्टा बढ़ते गया। अब समझो सारा खेल डेल्टा का है। अब यहां पर दो टेक्निक यूज होगी, उस टेक्निक को आप समझो। सपोज करो मैं आपको एक, एक स्ट्रक्चर यहां पर समझाना चाह रहा हूं, मैं क्या समझाना चाह रहा हूं उसको देखिएगा, उसको सीख गए तो सारा खेल आपको समझ में आ गया। हेज का मतलब क्या है? हेज देखो दो तरीके का है, एक हो गया डायरेक्शनल हेज, ठीक है, ये हो गया डायरेक्शनल हेज, और एक हो गया हमारे पास नॉन डायरेक्शनल हेज।
नॉन डायरेक्शनल हेज। अब इन दोनों को समझना कैसे है सौरभ भाई, बहुत आराम से समझना है। डायरेक्शनल हेज में आप मार्केट को प्रेडिक्ट कर कर काम करते हैं। मार्केट को आपने प्रेडिक्ट कर लिया, सपोज करो आपको लग रहा है कि यार मार्केट आज बुलिश होगा, ये आपका एग्जाम्पल है, ये आपका बिहेवियर है। तो आप क्या करोगे, Options Buying के अंदर दो चीजें यूज करोगे। Options Buying के अंदर दो चीजें यूज करोगे। क्या यूज करोगे आप, यहां पर जिस भी ओर अपनी बाजी लगाना चाहते हो, मान लो एटीएम चल रहा है 39,500 पर, ठीक है, और आपको लग रहा है कि मार्केट बुलिश रहेगा, बट आप चाह रहे हो कि भाई अगर मैं गलत हुआ, अगर मैं गलत हुआ तो भी मैं प्रॉफिटेबल बन जाऊं, ये आपकी इच्छा है, तब भी मैं प्रॉफिटेबल बन जाऊं। तो आप क्या करोगे, आप यहां पर नियरेस्ट आईटीएम बाई करोगे कॉल का और नियरेस्ट ओटीएम बाई करोगे पुट का। कैसे, देखो अब 39,500 आपका क्या है दोस्त, ये हो गया आपका स्ट्राइक प्राइस यानी एटीएम, ठीक है। और आपको लग रहा है कि सौरभ भाई मार्केट आज जाएगा 39,700 तक, ये आपको लग रहा है, ठीक। तो आपने यहां पर क्या करना है, आपको यहां पर 39,400 का एक कॉल, ये सेम क्वांटिटी बाई कर लेनी है। और अब आपको, आपने आईटीएम क्यों बाई किया, क्योंकि आपको लग रहा है कि मार्केट यहां से ऊपर जाएगा यार, और ऊपर जाने में मैं क्या करूंगा, मस्त पैसा कमा लूंगा। क्यों, क्योंकि आईटीएम है तो बहुत तेज भागेगा, बहुत तेज भागेगा, डीके कम होगा, समझ गए, डीके कम होगा मेरे डायरेक्शन में। अब इसी जगह हेज कैसे करना है, अरे यार मान लो अगर मार्केट गड़बड़ हो गया, मान लो मेरे डायरेक्शन में मार्केट नहीं गया, तो मुझे अपना पैसा बचाना भी तो है। उसके लिए मैंने क्या किया, 39,500 मार्केट का एटीएम है और मार्केट के अंदर मैं क्या करूंगा, एक इससे ए आई पुट के फार आईटीएम से थोड़ा सा दूर ओटीएम ले लूंगा। जैसे यहां पर आओ, मैं आपको दिखाता हूं, यहां पर देखो, मुझे लग रहा है कि सपोज करो मार्केट अभी 39,000 ये है मेरा 39,900, ये हो गया IT ATM call के लिए, ठीक है। अब मुझे लग रहा है कि नहीं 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 मार्केट तो जाएगा भाई साहब 40,200 तक। तो मैंने क्या किया, एक कॉल स्ट्राइक प्राइस बना ली, किसकी बना ली, इसके जस्ट एक पीछे का, यानी नियरेस्ट आईटीएम का, वो हो गया 39,800 का। ये हो गया मेरा। पुट में क्या खरीदना है, ध्यान से सुनिए। पुट में आपको जैसे पुट के लिए स्ट्राइक प्राइस क्या है, एटीएम 40,000 है, नहीं 39,900 नहीं है उसका एटीएम, 40,000 उसका एटीएम है भाई साहब, ध्यान से सुनिएगा। <clears throat> कहने को कह दिया जाता है, लेकिन जो आपको चार्ट में दिख रहा है उसको देखिए।
फोर्टी थाउजेंड है तो फोर्टी थाउजेंड वन हंड्रेड इसका क्या हो गया, फोर्टी थाउजेंड वन हंड्रेड इसका क्या हो गया, ये तो इसका नियरेस्ट आईटीएम हो गया। हमें नियरेस्ट आईटीएम नहीं खरीदना है, हमें नियरेस्ट ओटीएम खरीदना है। तो फोर्टी थाउजेंड का नियरेस्ट ओटीएम कितना हो जाएगा जरा बताना मुझे। फोर्टी थाउजेंड का नियरेस्ट ओटीएम कितना हो जाएगा? ये अगर मैं फोर्टी थाउजेंड मेरा स्ट्राइक प्राइस है तो इसका नियरेस्ट ओटीएम कितना हो जाएगा, थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का पुट। ये दो चीजें आप क्या करोगे, यूज करोगे फॉर आपका हेज। और हेज करते वक्त एक चीज याद रखिएगा कि मार्केट में आपको स्टॉप लॉस लगाकर रखना है या मैनुअल। कैसे, देखिए इसमें दो लेग होते हैं, ठीक है। मैं यहां पर एग्जांपल के तौर पे यहां पर लिख देता हूं, थर्टी नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड का कॉल मैंने ले लिया था और थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का पुट ले लिया था। सपोज करो एग्जांपल बता रहा हूं। ये दो लेग आपके पास आ गए। तो फर्स्ट लेग आपका हो गया कॉल का लेग और सेकेंड लेग हो गया आपका पुट का लेग, ठीक है। आपको वॉच लिस्ट कितने बजे क्रिएट करनी है, वॉच लिस्ट आपको कितने बजे क्रिएट करनी है, नौ बजे से लेके नौ पंद्रह से लेके साढ़े नौ बजे तक। ये आपको वॉच लिस्ट अपने जीरोधा पोर्टल में लगा देना। तो जैसे मैं यहां पर एक लगा के आपको दिखाता हूं, ठीक है। तो मान लो अभी मेरे को लग रहा है कि मार्केट थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड पर ओपन हो चुका है, सपोज करो ओपन हो चुका है, ठीक है। मैं क्या करूंगा, मुझे लग रहा है कि आज मार्केट बुलिश रहेगा, आज मार्केट बुलिश रहेगा, तो भैया जी मैंने क्या किया यहां पर थर्टी नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड का कॉल में नेक्स्ट एक्सपायरी अपनी छह अप्रैल की है, मैंने इसको ऐड कर लिया। और हेज करने के लिए मैंने क्या किया, thirty nine thousand, thirty nine thousand nine hundred हमारा हो गया। और अब मैं <clears throat> एक बार इसको ऑप्शन चेन पे भी देख लेते हैं अगली एक्सपायरी के लिए। एक्सपायरी डेट यहाँ पर चूज कर लो सिक्स अप्रैल, ठीक है। रिफ्रेश पता नहीं क्यों नहीं हो रहा है, इसको अलग ही नेवल का नशा चढ़ गया है। चल भाई रिफ्रेश हो जा बंधु सखा, हो गया। तो ये देखो हम्म, निफ्टी खुल गया। वेट वेट वेट, ये बैंक निफ्टी खुल गया। मान लो मार्केट इसी पे ओपन हो रहा है, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं। तो देखो ये क्या है, ये है thirty nine thousand nine hundred ATM, तो मैंने थर्टी नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड खरीद लिया और फोर्टी थाउजेंड इसका एटीएम है, तो मैं क्या कर लूंगा इसका थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड। इसका मैंने डीप नियरेस्ट आईटीएम खरीदा है, इसका मैंने नियरेस्ट ओटीएम खरीदा है। थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का मैं यहां पर क्या करूंगा, पुट खरीद लूंगा। अब पता नहीं मुझे इसमें दिखा क्यों नहीं रहा है, तो ठीक है थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का मैं यहां पर पुट खरीद लूंगा। ये दोनों मेरा लग गया, ठीक है। अब देखो यहां पर मैंने क्या किया दोस्त, यहां पर मैंने कॉल भी खरीदा, ठीक है, और मैंने पुट भी खरीदा। अब मेरा व्यू क्या है यहां पर, मेरा व्यू बुलिश है। तो बुलिश होने के नतीजे से मैंने क्या किया, अपने आप को हेज कर दिया। अगर मान लो मैं बुलिश हूं तो मेरे पास एक एग्जांपल ये है कि भैया सिंपल है, तुम ऐसा करो 39,800 का कॉल खरीद लो। तो अगर मैं केवल 39,800 का कॉल खरीद लूंगा तो वो मेरे लिए नेकेड हो जाएगा, मार्केट उल्टा गया, लेने के देने पड़ जाएंगे। लेकिन इसमें 39,900 के पुट में अगर मार्केट बहुत विपरीत चला गया हमारे, तो ये तो हमारा 50% या 60% 40% के स्टॉप लॉस पे एग्जिट हो जाएगा, ये हमारा कमा के दे देगा। क्यों? क्योंकि जैसे ही ये ओटीएम से आईटीएम की तरफ बढ़ेगा, इसमें बहुत बड़ा स्पाइक आएगा इसके आईवी में, और जो स्पाइक आएगा आईवी में, ये इसको फटाक से आपने खरीदा ओटीएम पे है, बन गया आईटीएम। समझ रहे हो हेज का मतलब। अब तो क्या करना है, दोनों को सिंपली बाई करना है। यहां पर क्लिक करिए, मान लीजिए यहां पर आपको 900 क्वांटिटी बाई करनी है, तो 900 क्वांटिटी को आपने यहां पर मर्ज कर दिया, या तो बास्केट बना के आप कर सकते हो या तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो। 900 क्वांटिटी डाल दिए। कोशिश ये रहे कि आप हमेशा सिस्टम में स्टॉप लॉस डाल के रखो। स्टॉप लॉस कितना होगा, जैसे आपने स्टॉप लॉस को कितना डालना हो मैं आपको समझा दे रहा हूं। दोनों लेग में बराबर का स्टॉप लॉस डालना है। फॉर बैंक निफ्टी, <clears throat> bank Nifty में 10 से 20% का स्टॉप लॉस जो आपका प्रीमियम रहेगा वो दोनों में डालना है। ध्यान से समझो, एक लेग का अगर एसएल हिट हो जा रहा है, दूसरे लेग को होल्ड करना है। होल्ड करने के बाद उसमें डबल 20 टू 40% के प्रॉफिट पे उस लेग को एग्जिट करना है। सिंपल सा रूल है। ये हो गया डायरेक्शनल हेज की कहानी। अब मैं मुद्दे पर आ जाता हूं। बहुत सारे लोग हैं यार, देखो करते हैं, तो मैंने क्या बोला, मैंने ये बोला कि भैया ये Option Buying के लिए इस तरीके से करेंगे। अब Option Buying के अंदर ये तो डायरेक्शनल हो गया, <clears throat> डायरेक्शनल हो गया। अब Option Buying के अंदर डायरेक्शनल ना करके अगर मान लो हमको <clears throat> ऐसे करना है कुछ, अगर मान लो मुझको ऐसे करना है, डायरेक्शनल हो गया। एक मान लो मेरे को डायरेक्शन नहीं पता है, मुझे डायरेक्शन नहीं पता है कि मार्केट किधर जाएगा, यहां मार्केट है, मुझे नहीं पता मार्केट यहां जाएगा या यहां जाएगा। तो ऐसे में दो कंडीशंस होते हैं। एक कंडीशन ये है कि क्या मार्केट साइडवेज होने वाला है, तो साइडवेज होने के लिए आपको क्या देखना पड़ेगा, ओआई चेंज। ओआई चेंज का मतलब कि मान लो मार्केट के अंदर मान लो मार्केट के अंदर ये उनतालीस पाँच सौ है, <clears throat> इधर उनतालीस आठ सौ है और इधर उनतालीस दो सौ है। अगर सेम इस पे और सेम इस पे आपको दिख रहा है कि same number of OI changes हो रहे हैं, तो पक्की बात है कि मार्केट के अंदर आज क्या होने वाला है, मार्केट को यहां से यहां ऐसे ही नचा के छोड़ने वाले हैं। तो इसके लिए आप ऑप्शन सेलिंग के अंदर हेज करोगे, not buying के अंदर। पैसा कमाना बहुत मुश्किल होता है मेरे दोस्त, इसलिए मैं बोल रहा हूं कि थोड़ा राइट डिसीजन अपनी जिंदगी में लेना स्टार्ट करिए। आपको लगता है कि बहुत बहुत फैबुलस चीज है ऑप्शन ट्रेडिंग, आएंगे तुरंत पैसा है, बाई किए पैसा, थोड़ा सा समझिए, नहीं तो दो दिन के बाद मार्केट से बाहर हो जाएंगे। मेरा क्या है, ठीक है। तो आपको ओवाई चेंजेस भी सीखने पड़ेंगे। दूसरी चीज, <clears throat> आपको अगर लग रहा है कि मार्केट नॉन डायरेक्शनल है लेकिन बड़ा मूव देगा, नॉन डायरेक्शनल है लेकिन किधर भी बड़ा मूव देगा और मुझे पता नहीं पुट में देगा या कॉल में देगा, <clears throat> तो इसमें आता है एटीएम। अब एटीएम को क्या करो, आप दोनों को बाई कर लो, पुट का भी एटीएम कॉल का भी एटीएम, और छोड़ दो चालीस चालीस बीस बीस परसेंट के स्टॉप लॉस लगा के। आप लोगों ने इस सारी चीजों को लॉन्ग स्ट्रेडल या पुट बाइंग कॉल बाइंग के नाम से सुना होगा, उतना मत कुछ करो, दिमाग से खेलो, डेल्टा के साथ खेलो। वो सब करने में आधा ज्यादा लोग ऐसे ही बर्बाद हो जाएंगे। तो मुझे लगता है कि Option Buying के अंदर मैंने एक छोटा मोटा आपको ओवरव्यू दे दिया है। ऑप्शन सेलिंग के अंदर जब हम लोग घुसेंगे तो हम लोग सारी स्ट्रेटजीज को और देख लेंगे। वीडियो भी काफी लंबी यहाँ पर बन गई।